तथागत बुद्ध के अनुसार पाप कर्मों के फल और मृत्यु से कोई नहीं बच सकता। धम्मपद में गाथा है, न आकाश में, न समुद्र के बीच में, न पर्वतों की गुफाओं में घुसकर और न संसार के किसी देश प्रदेश में ऐसी कोई जगह है जहाँ छिपकर पाप कर्मों के फलों से प्राणी बच सके। आकाश के ऊपर, समुद्र के नीचे, पर्वतों की गुफाओं तथा संसार के किसी दूर सुदूर क्षेत्र में रहकर अपने पाप कर्मों के परिपाक से बचा नहीं जा सकता। अतएव पाप कर्म करने से ही बचना है। जो पाप कर्म हो गया हो उसके प्रति गिलानी होना चाहिए, उसे पुनः नहीं करना चाहिए और उसके विपरीत पवित्र कर्म में मन लगाना चाहिए। न आकाश में, न समुद्र में, न पर्वतों की गुफाओं में प्रवेश कर और न संसार में कोई ऐसा देश प्रदेश विद्यमान है जहां रहकर छिपकर मृत्यु का सामना न पड़े, मृत्यु का मुकाबला सामना न करना पड़े। आकाश, समुद्र, पर्वतों की गुफाओं या संसार की कोई गोपनीय जगह में जाकर भी मृत्यु के आक्रमण से बचा नहीं जा सकता। इसलिए शांति इच्छुक को मृत्यु का स्वागत करने के लिए पहले से तैयार रहना चाहिए। वैसे आजकल आत्महत्या द्वारा बहुत से लोग मृत्यु का स्वागत करते हैं, किंतु वे कायर हैं। आत्महत्या महापाप है। वस्तुतः सारा मोह छोड़कर देहाभिमान से मुक्त हो जाने वाला साधक सब कुछ को पहले ही मार देता है। वह देह छूटने के पहले उसे मन से छोड़ देता है, इसलिए निर्भय होता है।
जीवन मुक्त होता है। मरी हुई देह को मन से त्याग देना है। जो छूटने वाला ही है, उसे मन से छोड़ देना बहुत सरल काम है। नमो बुद्धाय।